नफरत के बाजार में, नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान खोल रहा हूँ।
नमस्कार, मैं प्रियंका, आप देख रहे हैं online news india. Smriti Irani की राहुल गांधी के प्रति कथित नफरत जग जाहिर है। कोई भी मौका हो, मैडम राहुल गांधी पर निशाना साधने से कभी नहीं चूकती। भारत जोड़ो यात्रा को लेकर तो झूठ फैलाने से लेकर फेक न्यूज तक हर वो काम स्मृति ईरानी ने किया जिससे राहुल गांधी को टारगेट किया जा सके, लेकिन अफसोस ये हो ना सका। तो इस बार स्मृति ईरानी ने दो कदम आगे बढ़कर राहुल गांधी समेत सोनिया गांधी को सीख दी, तो राहुल गांधी ने मंच से ऐसा जवाब दिया कि बोलती बंद हो गई है। जी हाँ, राहुल गांधी ने कैसे बड़े ही प्यार से भाजपाइयों को धोया है, उनका पूरा बयान सुनाएँगे, लेकिन पहले ये पूरा विवाद खड़ा कहाँ से हुआ है आपको फटाफट से बता देते हैं। पहले सबसे पहले आप ट्वीट देखिए, स्मृति ईरानी का एक ट्वीट है जो कि राहुल गांधी को लेकर किया गया है, बड़ी तेजी से वायरल हो रहा है। कल का ये ट्वीट है, स्मृति ईरानी ट्वीट करते हुए क्या लिखती हैं सुनिएगा। लिखती हैं कि सुना है राहुल गांधी जी आपने अपने किसी प्रांतीय नेता से अभद्र तरीके से 2024 में अमेठी से लड़ने की घोषणा की है, तो क्या आपका अमेठी से लड़ना पक्का समझूं? दूसरी सीट पर तो नहीं भागेंगे, डरेंगे तो नहीं? You and mummy ji need to get your misogynistic goons a new speech writer. यानी कि आपको और आपकी मम्मी, यानी कि राहुल गांधी और सोनिया गांधी को अपने और उनके बहरूपिये गुंडों को स्पीच राइटर की जरूरत है, क्योंकि आप लोग अभद्र तरीके से बात करते हैं। 2024 का जो चुनाव लड़ने वाले हैं, वहां पर अमेठी में जो आप चुनाव लड़ने वाले हैं उससे डरेंगे नहीं, भागेंगे नहीं, इस तरह की बातें स्मृति ईरानी करती हुई दिखाई देती हैं। फिलहाल किस बात बयान को लेकर स्मृति मैडम ने ये ट्वीट किया है, आपको अजय राय का वो बयान सुनाते हैं। कांग्रेस नेता ने ऐसा क्या कह दिया है कि स्मृति ईरानी ने इस तरीके का ट्वीट किया है? पहले अजय राय का बयान सुनिए, फिर इसके बाद बताते हैं कि आखिर क्यों स्मृति ईरानी अजय राय पर नहीं बल्कि राहुल गांधी पर भड़क रही हैं।
जहाँ लोगों ने उस वहाँ बताया कि आधे से ज़्यादा कल कारखाने बंद पड़े हैं। स्मृति ईरानी केवल आती हैं, लटके झटके देकर चली जाती हैं। वो निश्चित तौर से गांधी परिवार की सीट है और रहेगी। राहुल गांधी निश्चित तौर से 2024 में वहाँ की कार्यकर्ताओं की मांग है, हम सब लोग ये निश्चित तौर से डिमांड करेंगे कि वो वहाँ पे चुनाव 24 में आके लड़े।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कांग्रेस नेता अजय राय ने कहा है कि अमेठी जो है वो कांग्रेस परिवार की सीट है। 2024 में हम निवेदन करेंगे कि राहुल गांधी यहाँ से चुनाव लड़े, क्योंकि यहाँ के लोगों का कहना है, अमेठी के लोगों का कहना है कि यहाँ पर सारे के सारे कल का, कल कारखाने जो भी हैं वो बंद पड़े हुए हैं, किसी तरह का कोई काम नहीं हो रहा है। स्मृति ईरानी आती हैं और लटके झटके करके चली जाती हैं। पहली बात यहाँ पर गौर करने वाली ये है कि अजय राय ने ये खुद बयान नहीं दिया है, उनका कहना है कि अमेठी के लोग ऐसा कह रहे हैं। और दूसरी बात यहाँ पर गौर करने वाली ये है कि यहाँ पर बात कर रहे हैं अजय राय, लेकिन आप देख सकते हैं कि अपने ट्वीट के जरिए अजय राय को नहीं बल्कि राहुल गांधी और सोनिया गांधी को स्मृति ईरानी ने टारगेट किया है। स्मृति ईरानी जो कि अमेठी की सीट जीतने से पहले अमेठी से जुड़ी रहती थी, लगातार आप जानते हैं जैसे कि सिलेंडर लेकर लगातार विरोध प्रदर्शन किया करती थी, जनता से जुड़ी रहती थी, जनता की बात करती थी, अब वो अमेठी में दिखाई नहीं देती हैं। इसलिए अमेठी की जनता ने एक बार तो इनके लापता होने तक के पोस्टर लगा दिए थे। इसी बात को लेकर अजय राय इस तरह का बयान देते हैं तो मैडम काफी ज्यादा भड़क जाती हैं और किस तरह का ट्वीट करती हैं आप देख सकते हैं। स्मृति ईरानी के इस ट्वीट पर जो यूथ कांग्रेस के अध्यक्ष हैं बीवी श्रीनिवास, वो भी ट्वीट करते हैं और लिखते हैं कि जरा ये करके दिखाओ। तो उनकी सिलेंडर लिए हुए जिस तरीके से वो विरोध प्रदर्शन कर रही हैं उस तस्वीर को ट्वीट किया गया है और लगातार कहा जा रहा है कि पहले तो जब आप अमेठी नहीं जीती थी लोकसभा चुनाव के पहले तो बड़ी-बड़ी बातें करती थी, अब आखिर वो दावे और वो वादे कहाँ चले गए हैं। अजय राय की बात पर भड़कती हैं, टारगेट राहुल गांधी को करती हैं तो पूरा बवाल खड़ा हो जाता है। फिलहाल इस पर अजय राय का भी बयान सामने आया है। पहले अजय राय का बयान सुनिए कि कैसे उन्होंने स्मृति ईरानी पर पलटवार किया है, इसके बाद राहुल गांधी का बयान सुनाते हैं। अजय राय ने लिखा है, स्मृति ईरानी के ही ट्वीट को रीट्वीट करते हुए लिखते हैं अजय राय कि स्मृति जी याद करिए, अभद्र भाषा का प्रयोग आपने संसद भवन में किया था। रही बात अमेठी की, तो पहले आप बताइए आप भागेंगी कि या चुनाव लड़ेंगी? तो मैडम ने अभी तक ये नहीं बताया है कि वो क्या करेंगी, लेकिन फिलहाल काफी ज्यादा गुस्से में नजर आ रही हैं राहुल गांधी पर और सोनिया गांधी पर। चाहे कुछ भी हो जाए उनके लिए निशाना हमेशा राहुल गांधी ही रहते हैं। इसी पर राहुल गांधी ने बिना नाम लिए कैसे मंच से तगड़ा जवाब दिया है भाजपाइयों को, आप उनका जवाब सुनिए, इसके बाद आपको आगे का मामला बताते हैं।
विचारधारा के खिलाफ लड़ता हूँ, मगर वो अच्छे लगते हैं मुझे, सारे जीव अच्छे लगते हैं। तो कभी कभी वो यूँ करते हैं, मतलब क्या कर रहे हो तुम, क्या कर रहे हो?
कन्याकुमारी से लेकर श्रीनगर जा रहे हो, उनके नेता कभी कहते हैं, राहुल गांधी क्यों चल रहा है? मेरे दिमाग में था, थोड़ी देर के लिए मैं सोच रहा था, ये मैं कर क्या रहा हूँ? पैदल चल रहा हूँ, लोगों से मिल रहा हूँ, गले लग रहा हूँ, क्या कर रहा हूँ? और जवाब मिल गया। उनके जो कार्यकर्ता हैं, जो मुझसे यूँ करते हैं, क्या कर रहे हो, उनके लिए जवाब। नफरत के बाजार में, नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान खोल रहा हूँ।
तो आपने देखा कि कैसे राहुल गांधी ने बिना नाम लिए तगड़ा जवाब दिया है। राहुल गांधी का कहना है कि जो भी मुझसे ऐसे करके पूछता है कि तुम क्या कर रहे हो, तो मैं उनको जवाब देना चाहता हूँ, ये कहना चाहता हूँ कि मैं नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान खोल रहा हूँ। राहुल गांधी का कहना है कि जब भी वो भारत जोड़ो यात्रा में निकलते हैं तो अक्सर लोग बिल्डिंग पर खड़ा खड़े रहते हैं, बीजेपी के कार्यकर्ता होते हैं, नेता होते हैं, बात नहीं कर सकते, हाथ बांधे खड़े रहते हैं, तो मैं उनको फ्लाइंग किस देता हूँ। वो मुझसे सवाल करते हैं कि आखिर तुम ये कर क्या रहे हो, पैदल कहाँ जा रहे हो, तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि मैं नफरत की राजनीति में मोहब्बत की दुकान खोलने आया हूँ। आप देख सकते हैं कि एक तरफ स्मृति ईरानी की नफरती भरे बयान है, फेक न्यूज़ है, झूठी खबरें हैं, जो कि वो भारत जोड़ो यात्रा के शुरू होने के बाद से लगातार चलाती आ रही हैं। वहीं दूसरी तरफ राहुल गांधी हैं जो कि उन्हें कभी भी डायरेक्ट पलटवार नहीं करते हैं, डायरेक्ट जवाब नहीं देते हैं, लेकिन हाँ दबे लफ्जों में पूरा जवाब देते हैं कि आप चाहे कितनी भी नफरत फैला लो, हम तो सिर्फ और सिर्फ मोहब्बत करने आए हैं, मोहब्बत की दुकान खोलने आए हैं। तो इस नफरत से स्मृति ईरानी को फुर्सत हो या ना हो, लेकिन इतना तो साफ है कि राहुल गांधी को इस नफरत से कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। फिर चाहे आप सोनिया गांधी को सीख दीजिए, फिर चाहे आप राहुल गांधी को सीख दीजिए, फिर चाहे आप झूठ बोलिए, चाहे फेक न्यूज़ फैलाइए, चाहे ट्रोल किया जाए, राहुल गांधी सिर्फ और सिर्फ भारत जोड़ो यात्रा के अपने उस नारे को बुलंद करते हुए दिखाई देते हैं कि नफरत की राजनीति में मोहब्बत घोलने आया हूं। इस बयान पर, स्मृति ईरानी के इस भड़कने पर, इस गुस्से पर, और अमेठी की बात यहाँ पर हो रही है तो अमेठी में स्मृति ईरानी का जो हो चुका है हाल, उस पर आपका क्या कहना है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, सब्सक्राइबर बटन दबाएं, बेल आइकन दबाएं ताकि हर खबर की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर।